स्वागत है आप सभी को हमारा अपना channel the studio by engineers पे। आज का वीडियो थोड़ा सा इंफॉर्मेटिव होने वाला है उन व्यूअर्स के लिए जो लोग मई 2023 पे Motorola G72 इस 4G smartphone को लेने की प्लानिंग कर रहा है या फिर कोई भी Motorola का फ़ोन लेने की सोच रहा है। तो Motorola के फ़ोन लेने से पहले इस वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो के एंड तक शायद से आपका माइंड चेंज भी हो सकता है। Motorola G72 15,000 के अंदर गुड स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड करता है in terms of display, battery and even processor. MediaTek G99 पे I think ये पहला फ़ोन मार्केट में आया था। No doubt processor is good enough considering the price, but the major drawback is come in terms of connectivity. 15,000 में इस पे 5G connectivity आपको नहीं मिलता है, बट इस फ़ोन को हटाकर अगर आप दूसरे 5G phones देखोगे इन दिस प्राइस रेंज, वहाँ पे आपको in terms of display, camera, processor, cross cutting दिखेगा। और ये भी एक बात है कि मार्केट में 15,000 के अंदर Motorola G72 जो स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है वो दूसरे मोबाइल्स पे मिसिंग है। तो क्वेश्चन ये है कि क्या आपको ये फ़ोन कंसीडर करना चाहिए इन 2023? मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैं इस फ़ोन का यूज़र रह चुका हूँ लास्ट दो महीने से, तो क्या-क्या इसमें अच्छी चीज़ें हैं और क्या बुरी, वो सब कुछ डिस्कस करेंगे। स्पेसिफिकेशन में जो अच्छी चीज़ें दिया गया है वो इन रियल लाइफ कितना अच्छा है, सब कुछ देखेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट इस फोन के प्रॉज डिस्कस कर लेते हैं। Number one, display. 6.6 inch 120 hertz P OLED display जो है वो नो डाउट बहुत ही खूबसूरत है। एडेप्टिव रिफ्रेश रेट नहीं है, मतलब 120 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज और ऑटोमेटिक का एक ऑप्शन यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया है। कलर्स एकदम ही निखर के आती है। Multimedia consuming experience is great. ये 10 बिट कलर डिस्प्ले है। So in terms of display I would say this is one of the best. Number two, speakers. इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर है विथ डॉल्बी एटमॉस। अच्छा खासा लाउड एंड रिच साउंड यहाँ पे मिल जाएगा। Number three, processor. MediaTek G99 इस चिपसेट पे ये पहला फोन मार्केट में आया है। No doubt processor is good enough considering the price. 4 lakh के करीब यहाँ पे अंतुतु स्कोर देखने को मिलेगा। So day to day life में ये प्रोसेसर कभी भी आपको दिक्कत नहीं देगा और गेमिंग भी आप कर सकते हो मीडियम सेटिंग पे। तो ये तीन फैक्टर्स मुझे इसमें अच्छा लगा। अब आ जाते हैं इसके कॉन्स पे। Literally I have bad experience with this. Number one, connectivity. Of course this is not a 5G phone, but इसमें बहुत ही ज़्यादा नेटवर्क इशू है। आप ठीक से कॉल नहीं कर पाओगे। Calling experience is very bad. दूसरे पर्सन की आवाज़ ठीक से नहीं आएगा और अगर आप लाउड स्पीकर पे बात करोगे तब तो एकदम ही बेकार एक्सपीरियंस होगा। मेरा जो प्राइमरी डिवाइस है Samsung Galaxy A31 ये भी एक चार साल पुराना 4G फ़ोन है, लेकिन अभी तक इसमें नेटवर्क इशू देखने को नहीं मिला है। I don't know कि ये सिर्फ मेरा वाला पर्टिकुलर यूनिट पे प्रॉब्लम है या फिर सब लोग ये फेस करता है। तो अगर आपके पास भी ये फ़ोन है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइए। नंबर टू, सॉफ्टवेयर। ये phone out of the box Android 12 पे आया था, लेकिन अभी तक इसमें एंड्रॉयड 13 का अपडेट नहीं आया है। हालांकि Motorola ने प्रॉमिस किया है कि एक साल का मेजर अपडेट देगा, सो Motorola को इस पर काम करना चाहिए। सॉफ्टवेयर में मुझे एक और प्रॉब्लम लगा जो कि है, आप अगर किसी का नंबर सेव करते हो तो वो इंस्टेंटली व्हाट्सएप पे शो नहीं करता है, डेढ़ दो दिन टाइम लग जाता है व्हाट्सएप पे शो करने में। तो मुझे लगता है कि यूआई को और ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन का ज़रूरत है। बाकी नो डाउट यूआई एकदम क्लीन है, नियर स्टॉक एंड्रॉयड इस पर आपको मिल जाता है, बट Motorola को और भी ज़्यादा काम करने के ज़रूरत है इन टर्म्स ऑफ सॉफ्टवेयर। आप बढ़ते हैं लास्ट कॉन के ऊपर जो कि है इसका कैमरा। 108 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल, ये है इसका रेयर कैमरा सेटअप। 8 प्लस 2 जो है उसको तो आप छोड़ ही दो। 108 मेगापिक्सल का जो सेंसर है वो डे लाइट्स में अच्छा फोटो क्लिक करता है, डिटेलिंग अच्छा है, शार्प इमेजेस क्लिक करता है, but in terms of low light ये एकदम ही बेकार हो जाता है, नॉइज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाता है। और फ्रंट में जो 16 मेगापिक्सल का जो सेंसर है उससे भी आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखना। तो ये था मेरा पूरा एक्सपीरियंस इस Motorola G72 का। अगर कंक्लूज़न की बात करें तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इस प्राइस में कोई दूसरा ब्रांड का 5G सेट ले लो, क्योंकि मैं नहीं चाहूँगा कि मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है Motorola के साथ वो आप भी फेस करो। आप लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंचाना मेरा काम है। Make sure to subscribe this channel because ऐसे ही जेन्युइन रिव्यूज़ मैं आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करता हूँ। So that's all for today, till then bye bye, take care and stay safe.